हलो हाई नमस्ते हादा सलाम स्वागत करते हमारे इस यूट्यूब चैनल बे अलिवन सॉलूशन सॉलूशन ऐसा जो काम आए तो दोस्तों कुछ दिन पहले मैंने एक टिकेट बुगिंग के लिए बताया था एक ट्रिक जिसके थुरू आप मार्वल के दो पासेज दो मूवी क पासेज खरी सकते हैं अगर एक आदमी के लिए आपको लेना है तो आपको 149 रुपीज दो मूवी के पड़ जाएंगे तो ये वीडियो आपने अगर नहीं देखा है तो अब भी आप देख सकते हैं कि क्या मैंने उस वीडियो में बताया था तो उस वीडियो से मिलेगी या दो मूवी के लिए मिलेगी और 200 रुपय कैस्ट जो होगा वो दोनों मूवी में होगा या फिर एक मूवी में होगा बहुत सारे कमेंट है इस वीडियो में तो आज वो सारे कमेंट को दूर करेंगा और मैं लाइफ को आपको दिखाऊंगा लाइफ डेमो करके दिखाऊंगा कि कैसे आप टिकेट बुक कर सकते हैं उस कोड के जरिए तो वो कोड किसके लिए अप्लिकेबल है अगर आपने खरीदा होगा तो आपको दीख जाएगा तो चलिए ये वीडियो में मैं बताता हूँ तो सबसे पहले मैं दिखा देता हूँ कि मूवी जो माई आप जाएंगे तो वहाँ पर जितने भी आपने प्लेस किया होंगे आप अपने पेटियम के थुरू आपको वो दिख जाएगा माई ओडर सेक्शन में तो माई ओडर सेक्शन में जाने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा जो 149 वाला आप भी अगर खरीदे होंग उस पास को अगर आपने नहीं खरीदा तो अभी भी आप टाइम है अभी भी आप खरीद सकते हैं ओली 149 रुपेज लगेंगे दो मुवी आप देख सकते हैं अगर ये वीडियो जो पहले मैंने दिखाय था वो वीडियो आपने नहीं देखा तो अभी देख सकते हैं उसके ये code जो है आपका change होता रहता है तो अगर आप अभी जैसे की Captain Marvel 8 of March को release होने वाली है तो उसके लिए आप अभी ticket ले सकते हैं और जो आपका second volume जो end game आने वाला है Avenger का end game वो आने वाला है April में तो April में movie तो अभी book नहीं हो सकती तो ये जो आपने कोड है जिसको आप copy करके ticket जैसे book करते है promo code में इस code को डालेंगे तो आपको up to 200 cashback मिल जाएगा तो लाइब डेमो में आपको करके दिखा देता हूँ तो आपको पूरा समझ में आ जाएगा तो चलिए मैं mobile screen के उर ले चलता हूँ पूरा वीडियो को अच्छी तरह कैसे देख लीजिएगा ध्यान से देखिएगा ताकि आप कमेंट जो भी करें तो आपको समझ में आ जाए और अगर कमेंट हो तो अगर कोई डाउट हो तो आप पूस सकते है अगर आमारे चैनल पर आप नए आ रहे हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर लिजिएगा और बेल आइकन को दबा दिजिएगा ताकि नए offers आपसे छूटे नहीं तो चलिए mobile screen पर आपको ले चलते हैं तो simply आप movie ticket जैसे book करते हैं वैसे ही आपको book करना है और code के जगे वह code को आपको पेस्ट कर देना है तो यहां movie ticket का option जो आपको दिख रहा है वहां पर आप जाएंगे वहां पर जाने के बाद जो भी आपका select होगा जो भी आपको city में देखना है movie को उस city को आप select करेंगे और फिर आपको जो है यहां पर जो movie देखना है जैसे basically मुझे marvel के बार मताना है तो जिसके लिए आपने pass खरीदा है तो उसके demo में आपको करके देखना है तो यहां पर जो सबसे उपर एक option slide option आ रहा है movie marvel का तो यहां आप देख सकते है captain marvel यहां पर आप select करेंगे तो यहां simply आप movie show time को आपको select करना है जैसे कि Friday 8 of March को आया देख सकते है कोई भी location में कोई भी movie आप देख सकते है अगर वो पेडियम पर applicable हो तो तो यहां पर देख सकते है 8 of March को आप देख सकते हैं इस cinema hall में चलिए एक example लेकर आपको समझाता हूं कोई भी एक cinema hall को select कर लेता हूं और फिर seat book करकर करके आपको दिखाता हूं finally यहां पर मैंने captain marvel के लिए सीने पॉलिक्स अंध्र अंधेरी वाली सेलेक्ट कर लिया और यहां पर एक ticket को select कर लिया जिसका premium का प्राइस है 200 रुपी तो यहां पर book ticket में जाने के बाद यहां पर 200 रुपया टिकेट के प्राइस थे तो आप उस movie ticket के जो code थे उसको आपको यहां पर select करके पेस्ट करना यहां प्रोमो कोड के option में जब जाएंगे तो यहां पर have a promo code को में जो है वो code को paste कर देंगे और apply कर देंगे जैसे ही apply करेंगे यहां पर आप देख सकते प्रोमो कोड applied and 200 will be cash back to your account within 24 hour तो 24 घंटे के अंदर में तो बोला जाता है बट आपको एक दो घंटे में 5-10 में ही मिल जाएगे आपको 200 रुपया तो यहां पर आपको overall जो price ticket कर रहेगा वो 220 रुपया आपको pay करना पड़ेगा initially और 220 रुपया जैसे pay करेंगे 200 रुपया आपको cash back हो जाएगा within 1-2 hour तो overall जो इस ticket कर प्राइस आपको लगा है सिर्फ और 23 रुपया जो taxes होते है वो आपको 23 रुपय सिर्फ लगे है और बाकी आपको 200 रुपय cash back हो गया तो ये movie थी आपका Captain Marvel की वैसे ही इसी तरह आपको वो भी ticket के book कर सकते है end game के लिए इसी तरह इसी प्रकार से आप end game के लिए भी book कर सकते है और आपको एक code generate हो जाएगा उस movie के लिए भी और इसी तरह आप 2 movie देख सकते है एक साथ 149 रुपया प्लस कुछ taxes अगर आपका movie ticket का price मान के चले लगबग 20-30 रुपय टैक्सेस आराम से लगी जाता है तो वो आपको 20-20-40 रुपया और आपको 150 रुपया नहीं 190 में दो movie आप देख सकते हैं वो भी अच्छे वाले प्रीमियम क्लास वाले seat पर बैठ करके और अच्छी जगह पर देख सकते हैं तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताईएगा और समझे में कुछ नहीं आया तो जरूर पूछ लीजेगा और पहली वीडियो आपने नहीं देखा है तो देख लीजेग पर देख लिःख लीजेगा और समझे में करके जरूर बताईएगा और सम देखा है झाल झाल